बड़े ही बेरहमी से स्नेहल नाम की एक मासूम लड़की की हत्या कर दी गई थी, मगर हत्या के बाद इस केस में आगे जो कुछ भी हुआ वो और भी हैरान कर देने वाला था। इस घटना के समय स्नेहल की उम्र 21 साल थी, तथा वो अंधेरी के सरदार पटेल कॉलेज ओफ इंजिनिरिंग से मेकैनिकल इंजिनिरिंग की पढ़ाई कर रही थी। स्नेहल की गिंती अपने बैच के बैस्ट स्टुडेंट्स में की जाती थी। पढ़ाई के साथ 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 स्नेहल को घूमने फिरने का भी काफी शौक था। इसलिए जब जून महिने में उनके कॉलेज से कुछ दोस्त ट्रेकिंग पर जाने का मन बनाते हैं, तो स्नेहल भी स्नेहल के साथ ट्रेकिंग के लिए चली जाती हैं. ये लोग वहां कई दिनों तक खूब मौज मस्ती करते हैं, मगर वापस आने से ठीक पहले ट्रेकिंग के दौरान ही स्नेहल के पैर का अंगूठा बुरी तरीके से चोटिल हो जाता है, उसे अस्पताल मिले जाया जाता है यहां ट्रीक्मेंट के बाद स्नेहल को कम से कम एक से डेड़ महीने आराम करने की सलह दी जाती हैं. अस्पताल से वापस आकर स्नेहल घटना वाले दिन के लगभग एक महीने पहले से घर पर ही रह रही थी. हर रोज की तरह 19 जुलाई 2007 को भी स्नेहल अपने घर पर ही थी. द उने स्नेहल दिखाई नहीं देती है. इसलिए वो उन्हें खोजने के लिए उसके कमरे तक जाती है. वो देखती हैं कि स्नेहल की चप्पल दर्वाजे पर पड़ी हुई है. स्नेहल का ब्रेसलेट और चश्मा भी उसके कमरे में ही पड़ा हुआ था. अब कलपना घबरा कर स स्नेहल को आवाज लगाती हैं, मगर कहीं से स्नेहल की आवाज नहीं आती है। इसके बाद कलपना बेटी के घर से गायब होने की सूचना अपने पती को देने के लिए अपने मुबाइल निकालती है, तो देखती हैं कि उनके मुबाइल पर शाम के तीन बच कर 28 मिनिट पर स्नेहल का एक SMS आया हुआ है। वो जल्दी से इस SMS को खोलती हैं, तो पता चलता है कि SMS में कुछ भी लिखा हुआ नहीं है, बलकि एक ब्लैंक SMS होता है। ये SMS देखने के बाद स्नेहल के गायब होने की खबर उसके पिता को भी दे दी जाती है, इसके अलावा स्नेहल के दोस्तों और कई रिष्टेदारों को भी फोन करके स्नेहल के बारे में पूछा जाता है, मगर किसी के पास में भी स्नेहल की जानकारी नहीं होती है। उस समय स्नेहल का एक boyfriend भी हुआ करता था, जिसका नाम हीरेन राटहॉर था। इन दोनों की मुलाकात लगभग 2004 के आसपास हुई थी। पहले इन दोनों में दोस्ती हुई और फिर धीरे धीरे यही दोस्ती प्यार में बदल गई। हीरेन राटहॉर को भी phone किया जाता है, मगर उसका mobile switch off आता है, हलाकि जब थोड़ी देर बाद उसका mobile का switch on होता है, तो वो भी कहता है कि स्नेहल के बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं है। अब तक स्नेहल के पडोसियों तथा आसपास रह रहे रिष्टदारों को भी स्नेहल के गायब होने की खबर लग चुकी थी, और वो लोग भी स्नेहल के घर पर आ चुके थे। और दर्श करवाने के बाद भी स्नेहल के माता-पिता और पडोसी रिष्टदार बैटते नहीं हैं, बलकि देर रात तक स्नेहल को अपने अस्तर से खोशने की कोशिश करते रहते हैं, बगर इन लोगों के हाथ काम्याबी नहीं लगती है। इसनेहल की मा भी उठकर बैट से नीचे उतरती हैं, तब ही उनकी नजर बैट के पास गिरे एक पानी के बोटल पर पड़ती है। ये पानी का बोटल अकसर इसनेहल के कमरे में लगे इसी बड़े से बैट के नीचे मौजूद ड्रॉर में रहता था। मगर आज ये नीचे गिरा हुआ था। वो नीचे जुक कर पानी की बोटल उठाती हैं और बैट के नीचे बने बकसे में उसे रखने के लिए बैट पर लगे गद्दे को थोड़ा सा हटाती हैं। अगर गद्दे को थोड़ा सा खिसकाते ही वो अचानक से चीख पड़ती हैं। कलपना इतनी जोर से चिलाती हैं कि घर में मौजूद लोगों के साथ साथ पडोसियों तक को ये चिलाने की आवाज चाती हैं। और वो सभी हडवडा कर कमरे में भागते हुए आते हैं। कलपना उसी बैट की तरफ इशारा करके लगातार चिलाए जा रहीती और चिलाते चिलाते बेहोश भी हो जाती है। जब वहाँ पर मौजूद लोग कलपना के चिलाने की वज़य समझने के लिए गद्दे को हटाते हैं, तो सभी के पैरो तले जमीन किसक जाती है। उन्हें बैट के नीचे बने बकसे में एक इंसानी हाथ दिखाई देता है। आननफानन में सभी लोग मिलकर गद्दे को हटाते हैं और बैट को खोलते हैं, तो जो नजारा उनके सामने होता है, उसे देखकर हर कोई शौक्ड रह जाता है। जिस बैट पर इसनेहल की मा और कुछ दूसरे रिष्टदार रात में सोय थे, उसी के नीचे बने बकसे में इसनेहल की लाश पड़ी हुई थी। हीरेन राठोर पर जताय जाता है। इसनेहल की मा के मुताबिक पिछले एक हफ़ते से सनेहल और हीरेन का किसी बात को लेकर जगड़ा चल रहा था और इन दोनों में आजकल बाचीत भी बहुत कम हो गई थी। मौचूद नोकिया N72 मोबाइल फोन भी गायव है। पुलिस को जाच में घर के अंदर किसी भी तरह के फोर्स एंट्री के सबूत नहीं मिलते हैं। इससे ये साफ था कि जिसने भी सनेहल की हत्या की है वो बड़े आराम से घर के अंदर आया और शायद सनेहल उसे जानते भ हुआ था। घर से कोई दूसरी कीमती चीज भी गायब नहीं हुई थी। ऐसे में ये लूट के लिए की गई हत्या का मामला भी नहीं लग रहा था। अब पुलिस शक के आधार पर सबसे पहले सनेहल के बॉइफ्रेंड हीरेन राठोर को पूछताश के लिए बुलाती है। सबसे पहले हीरेन से घटना वाले दिन मोबाईल स्विच ओफ होने की वज़े के बारे में पूछा जाता है। तो वो बताता है कि दो दिन से उसका मोबाईल खराब चल रहा है और वो मोबाईल तभी ओन करता है जब उसे किसी को फोन करना होता है। जाच परताल में हीरेन क ये दावा सच पाया जाता है जब हीरेन से पूछा जाता है कि घटना वाले दिन वो कहा था तो वो बताता है कि मैं रोज की तरह अपने काम पर गया हुआ था हीरेन के इस दावे की पुष्टी के लिए पुलिस की टीम उस कमपणी में जाती है जहां हीरेन काम किया करता था वहाँ उसके कलीक तो इस बात की पुष्टी करते हैं कि दिन भर हीरेन 19 जुलाई 2007 को काम पर था मगर जब कमपणी के अटेंडेंस रेजिस्टर को लाने को कहा जाता है तो पता चलता है कि attendance register अचानक से गायब हो गया है पुलिस वाले उस attendance register को खोजने की काफी कोशिश करते हैं ये कोशिश वर्षों तक चलती रहती है मगर वो attendance register कभी नहीं मिल पाता है हीरेन के साथियों द्वारा दिये गए बयान से पता चल रहा था कि हीरेन तो संभाविध हत्या वाले दिन काम पर था उपर से सनेहल के कमरे या पूरे घर में कहीं भी ऐसे एक भी सबूत नहीं मिले थे जिससे ये साबित हो सके कि हीरेन घटना वाले दिन या उससे पहले इस घर में आया था गिरफतारी से कुछ ही दिनों बाद हीरेन को सबूत के अभाव में छोड़ दिया जाता है कुछ दिनों बाद फिर से हीरेन को पूछताच के लिए बुलाया जाता है मगर इस बार भी पुलिस के हाथ कुछ नहीं लगता है अंत में हीरेन का सैकोलोजिकल टेस्ट, पॉलीग्राफ टेस्ट और ब्रेन एनालेसिस भी किया जाता है मगर उससे भी पुकता तोर पर पुलिस को कोई भी ठो संकेत नहीं मिलते हैं पुलिस और घरवालों का शक सबसे जादा हीरेन पर था मगर पुलिस की अब तक की जाँच में वही बच्चता आ रहा था अब पुलिस वाले नए सीरे से जाँच शुरू करते हैं और इस जाँच के दाइरे में हीरेन के माता पिता और परिवार के दूसरे सदस्यों को भी शामिल करते हैं इसी जाँच परताल के दोरान खुलासा होता है कि स्नेहल के पिता हिंदू राव गवारे को शक था कि उनकी पतनी कलपना का चक्कर उसके ही एक रिष्टेदार अनिल जवालेकर के साथ चल रहा था पुलिस इस एंगिल से भी जाँच करती है कि कहीं इस अवैद संबंद के रिष्टे कुछ शुपाने के लिए तो ये हत्या नहीं की गई है इस कारण अब इसनेहल की मा कलपना का भी साइकोलोजिकल टेस्ट, पॉलिग्राफ टेस्ट और ब्रेन अनालिसिस टेस्ट किया जाता है मगर इसमें भी कुछ भी संग्दिग्द नहीं पाया जाता है ये सभी टेस्ट इसनेहल के पिता हिंदू राव गवारे पर भी किये जाते हैं मगर यहां भी सनेहल की हत्या के संबंध में कुछ भी संग्दिग्द नहीं मिल पाता है हलाकि इस जाच के दौरान ये खुलासा जरूर होता है कि इसनेहल की मा कलपना और पिता हिंदू राव के आपसी रिष्टे ठीक नहीं चल रहे थे यहां तक कि हिंदू राव की बड़ी बेटी शीतल जो लंदन में रहकर पढ़ाई कर रही थी उससे भी हिंदू राव के रिष्टे ठीक नहीं थे और उसने अपने पिता पर तो मारपीट तक का मामला पुलिस में दर्ज करवाया हुआ था। इस नहल से भी हिंदू राव के रिष्टे तनावपूर नहीं थे। जिसके साथ कल्पना के अवैद संबंध होने का शक जताया गया था। पुलिस उससे भी पूश्टाच करती कोई सबूत हाथ नहीं लगता है। जिन चार लोगों पर शक जताया गया था सभी लगबग शक के दाइरे से बाहर हो चुके थे। हाला कि इसने हल के बॉइफरेंड हीरेन राटहॉर को अब तक पुलिस ने क्लीन चिट नहीं दी थी और उस पर अब भी नजर रखी जा रह हैं। इसी के बाद कतित तोर पर दाओद इबराहिम के डी गैंग से जुड़े कुछ लोगों से भी इस हत्याकांड के सिलसले में पूछताच होती हैं। मगर यहां से भी कुछ नहीं मिलता है। इन लोगों से पूछताच करने के साथ साथ पुलिस कल्पना का गुम हुआ म मुबाइल भी तलाश रही थी। मुबाइल तो गायब होने के बाद ही स्विच ओफ हो गया था, मगर मुबाइल के IMEI नंबर के जरिये अब भी मुबाइल पर नजर रखी जा रही थी। इस घटना के कुछ दिनों बाद अचानक से मुबाइल में कुछ एक्टिविटी दर की जाती है और IMEI के जरिये पुलिस मुबाइल को ट्रेस करते हुए मनसुख शिवाजी पाटिल नाम के व्यक्ति के पास से ये मुबाइल बरामत कर लेती है। इस व्यक्ति को भी गिरफतार कर लिया जाता है और पूश्टाच का सिलसला शुरू होता है। पूश्टाच मे कई घंटों की पूश्टाच के बाद पता चलता है कि वास्तब में स्नेहल से मनसुख शिवाजी पाटिल का कोई लेना देना नहीं है बलकि किसी तीसरे व्यक्ति ने इसे स्नेहल का मुबाइल बेच दिया है। जोकि मनसुख ने मुबाइल बेचने वाले व्यक्ति को देख इसनेहल को इस दुनिया से गए हुए कई महिने बीच चुके थे, मगर पुलिस के पास कातिल और सुबूत के नाम पर कुछ नहीं था। इसनेहल के फिंगरप्रिंट्स तलाशने की कोशिश करती रही, मगर पुलिस को सफलता नहीं मिलती है, क्योंकि किसी भी फिंगरप्रिंट्स से हीरेन राप्रिंट्स मैच नहीं होते हैं। दसल 2010 में हीरेन राठोर के पिता का देहांध हो जाता है। पिता की मौत की खबर सुनकर हीरेन विदेश से अपनी पढ़ाई छोड़कर पिता के अंतिम संसकार में शामिल होने के लिए वापस अपने घर आता है। पिता के अंतिम संसकार के बाद क्राइम ब्राच भी हीरेन को ही प्राइम सस्पेक्ट मानते हुए जाँच आगे बढ़ाती है। और फिर से हीरेन को पूछताज के लिए बुलाया जाता है। क्राइम ब्राच की ओर से हीरेन का नार्को टेस्ट करवाने का फैसला किया जाता है। कोर्ट में कहा जाता है कि इस बार पुलिस के हाथ हीरेन के खिलाफ स्ट्रॉंग एविडेंस मिले हैं। हिरेन कोर्ट में नार्को टेस्ट के लिए अपनी मंजूरी भी दे देता है। अब नार्को टेस्ट की तयारी चल रही थी। केसी बीच केस में एक बार फिर से नाटकिये मोड आता है। क्राइम ब्रांच की ओर से कोर्ट में बयान दिया जाता है कि पुलिस को हिरेन के को 15 साल से भी जादा हो चुके हैं, मगर आज तक पुलिस ना तो एक गवा ला पाई है, ना कोई एक सबूत, और ना ही कोई कातिल है। वैसे ये केस अब तक बंद नहीं हुआ है, और पुलिस आज भी अपने स्तर से इस केस की इन्वेस्टिगेशन कर रही है। पुलिस सार इस नहल की हत्या किसने और क्यों की होगी? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आपको हमारी महनत पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करते हुए शेयर भी करें। मिलते हैं क्राइम की दुनिया से जुड़ी ऐसे ही एक और सची कहानी के साथ अगली वीडि